Hello, welcome back to my channel and once again I am here to tell you some prepositions. तो गाइज आज फिर मैं आप लोग के लिए कुछ और prepositions लेकर के आया हूँ, prepositions लेकर के आ रहा हूँ ताकि आप लोग की स्पीकिंग, आप लोग की जो लैंग्वेज है वो स्ट्रांग हो सके। आप लोग यूज़ करिए, लिखिए इसको अपनी कॉपी में और यूज़ करने की कोशिश करिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ और आप लोग को एक चीज़ बता दूँ, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और और मुझे पता है आप लोग पूरी वीडियो देख लेते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते। दूसरी चीज़, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, अभी सब्सक्राइब करिए और उसके बाद आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको बहुत सी चीज़ें इस वीडियो के अंदर सीखने का मौका मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो सबसे पहला वर्ड होगा वो होगा अपोजिट। अपोजिट का फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर मैं कहूँ सामने तो आप बोलेंगे अपोजिट, या फिर आप इन फ्रंट ऑफ, या फिर आप बिफोर भी बोल सकते हैं। तो तीनों का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसा आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, मैंने कहा सर आपके सामने, तो बोलूँगा इन फ्रंट ऑफ यू, या फिर बिफोर यू, या अपोजिट यू, तीनों तरीके से इसका यूज़ हो सकता है। एक और इसका यूज़ है और वो है विपरीत, मतलब उल्टा। जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर कि आप बहुत ही अच्छे हैं, आप बहुत ही लाजवाब हैं, ठीक, लेकिन वहीं पे छोटू आया और छोटू ने कहा कि आप अच्छे नहीं हैं। इसका मतलब ये हुआ कि छोटू की जो सोच है, उसकी जो थिंकिंग है वो आपके अपोजिट है, मतलब वो आपके विपरीत है, उल्टा है। तो यहाँ पे भी हम अपोजिट का यूज़ करते हैं। चलिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स देता हूँ। एग्जाम्पल्स देने के साथ साथ आप लोग भी इसको सुन करके अपनी कॉपी में लिखिए और लिखने के साथ साथ आप लोग एक एक कमेंट बॉक्स के अंदर एक एक मुझे पता चल जाए कि आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा सर कि मेरा घर आपकी शॉप के सामने है, तो आप इसको किस तरह बोलेंगे? आप बोलेंगे my home is opposite your shop, my home is opposite your shop, मतलब मेरा घर आपकी शॉप के सामने, आपकी दुकान के सामने है। और दूसरा एग्जाम्पल हमारा ये कि वो आपके सामने खड़ा था, तो आप बोलेंगे he was standing opposite you, मतलब वो आपके सामने खड़ा था। गाइस बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझाने की और बताने की कोशिश कर रहा हूँ विदाउट वाइट बोर्ड, बिना वाइट बोर्ड के। तो कोशिश ये करिए कि बहुत अच्छे तरीके से आप लिख लिख करके अपनी कॉपी में रखते जाइए और वीडियो को लास्ट तक देख। चलिए अगला एक और एग्जाम्पल आपको बताता हूँ मैं। जैसा जैसा फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा सर छोटू जो आप कहते हैं उसका उल्टा करता है, तो आप किसको किस तरह बोलेंगे? आप बोलेंगे Chhotu does opposite what you say, मतलब आप जो कहते हैं उसके अपोजिट, उसका उल्टा, उसका विपरीत छोटू करता है। और आपने कहा कि इंग्लिश पढ़ो तो छोटू पढ़ता है हिंदी, आप, आप बोलेंगे इंग्लिश बोलो तो छोटू बोलता है भोजपुरी। तो कहने का मतलब यह है कि आप जो कहते हैं उसके अपोजिट काम करता है, उसके विपरीत काम करता है, उल्टा काम करता है, तो भी हम अपोजिट का यूज़ करते हैं। अक्सर आपने देखा होगा दो पार्टीज़ होती हैं और दो पार्टी के बीच में मतलब घमासान होती है। घमासान का मतलब लड़ाई नहीं, मतलब ये है कि तू तू मैं मैं होती है, कई बार हाथापाई हो जाती है या फिर कई बार क्या नारेबाजी होती है। तो एक पार्टी दूसरी पार्टी के अपोजिट में, मतलब उसके खिलाफ जो है कहीं ना कहीं वो एक तरीके से नारेबाजी करती है, अपोजिट, उसका उल्टा। ये कहेंगे जिंदाबाद, वो कहेंगे मुर्दाबाद, वो कहेंगे मुर्दाबाद, ये कहेंगे जिंदाबाद। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। आपने सुना होगा बहुत बार ये सब सेंटेंसेस। और अगला जो हमारा एक और एग्जाम्पल है वो ये है।
मैंने कहा सर उसकी सोच आपकी सोच के बिल्कुल मतलब ठीक अपोजिट है, मतलब ठीक विपरीत है, उल्टी। आप इसको किस तरह बोलेंगे? आप बोलेंगे तो आप इसको बोलेंगे his thinking is opposite yours, his thinking is opposite yours. मतलब ये हुआ कि उसकी सोच जो है, उसके विचार जो हैं वो आपकी सोच से, आपके विचार से एकदम उल्टे हैं, एकदम विपरीत हैं, तो वहाँ पे हम अपोजिट का यूज़ करते हैं। अगला जो हमारा preposition है वो ये अबव। अबव का नाम सुना होगा आपने और बहुत ज़्यादा इसका यूज़ होता है। अबव का मतलब होता है लिस्ट में सबसे ऊपर, या फिर आप इसको ये कह सकते हैं किसी ऐसी चीज़ के ऊपर जिसे हम छू नहीं सकते, जिसे हम देख नहीं सकते, तो भी हम वहाँ पे अबव का यूज़ करते हैं। जैसा एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर कि लिस्ट में मेरा नाम सबसे ऊपर है, तो आप बोलेंगे my name is above in the list, मतलब मेरा नाम जो है लिस्ट में सबसे ऊपर है। या फिर मैंने कहा सर मेरा नाम लिस्ट में सबसे ऊपर था, तो आप इसको बोलेंगे my name was above in the list, मतलब लिस्ट में मेरा नाम सबसे ऊपर था, मैं फर्स्ट था, मैंने फर्स्ट पाया था, मैंने बहुत कोशिश की थी, बहुत मेहनत की थी, तब जाकर के मुझे मेरा नाम जो है लिस्ट में सबसे ऊपर आया, तो भी हम वहाँ पे अबव को यूज़ कर सकते हैं। या फिर जैसा एक और चीज़ बताई थी मैंने, जैसे हम देख या फिर जैसे हम छू नहीं सकते, तो भी हम वहाँ पे अबव को यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल सुन लीजिए। जैसा मैंने कहा sir money is above love, money is above love, मतलब पैसा जो है प्यार से ऊपर है। पहले पैसा फिर प्यार मोहब्बत की बातें, तो इसीलिए सबसे पहला पैसा कमाओ, मेहनत करो, उसके बाद ये सब चीज़ तीन पाँच आप लोग, लेकिन तीन पाँच मत करिएगा। कहने का मतलब ये है कि प्रेम अपनी फैमिली से, प्रेम अपने फ्रेंड्स लोगों से, ये नहीं है कहीं भी चलते फिरते आप समझ सकते हैं मैं कहाँ, आप समझ सकते हैं कि मैं कहाँ तक पहुँच रहा हूँ या क्या कहना चाह रहा हूँ। इसीलिए money is above the love, मतलब पैसा जो है प्यार के ऊपर है। अगर आपके पास पैसा है तो सब कुछ है, money is everything and money is nothing, दोनों चीज़ें होती हैं। अगर है तो सब कुछ है और नहीं है तो भी कुछ नहीं है। तो, तो कोशिश ये करिए आप लोग जो मैं बता रहा हूँ इसको अपने तरीके से आप लोग बोल करके या लिख करके समझने की और अच्छे तरीके से कोशिश करिएगा। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत ही आसानी से समझ में आ रहा होगा। चलिए अब अगला जो हमारा preposition है वो ये है इनसाइड। इनसाइड का मतलब होता है अंदर की तरफ, मतलब किसी आकृति पर बंद चीज़ होती है तो वहाँ पे हम इनसाइड का यूज़ करते हैं। जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर एक बॉक्स है और बॉक्स के अंदर कुछ है, लेकिन आप जानते नहीं क्या है। अगर आपको बोलना सर बॉक्स के अंदर क्या है तो आप बोलेंगे what is inside the box, मतलब बॉक्स के अंदर क्या है। मैंने कहा सर मैं घर के अंदर, आप बोलेंगे I am inside the home, मतलब मैं घर के अंदर हूँ। इनसाइड का मतलब होता है अंदर। तो ये इस तरीके से आप इनसाइड का यूज़ कर सकते हैं और तो इनसाइड का इस प्रकार से आप यूज़ कर सकते हैं। एक और एग्जांपल देखते हैं। जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर चलिए क्लास के अंदर चलिए, तो आप बोलेंगे प्लीज़ गेट इनसाइड, मतलब गेट इनसाइड या please go inside. Get inside का मतलब ये होता है अंदर जाना, गेट इनसाइड बोलिए या गो इनसाइड बोलिए, दोनों का मतलब सेम होता है, अंदर को चलिए। मैंने कहा सर प्लीज़ रूम के अंदर चलिए, तो आप बोले please Get inside the room, please get inside the room. ये इसका मतलब ये हुआ कि रूम के अंदर चलिए, क्लास के अंदर चलिए, या फॉर एग्जांपल आप कुछ भी बोल सकते हैं। मैंने कहा सर कि मैं स्टेशन के अंदर गया, तो आप बोलेंगे I went inside the station, मतलब मैं स्टेशन के अंदर गया। इस तरीके से आप इनसाइड का यूज़ कर सकते हैं। और अगला जो हमारा preposition होगा वो ये है। अब हमारा जो अगला preposition है वो है अलोंग। अलोंग का मतलब होता है साथ में, विथ पर्सन या विथ थिंग्स, मतलब किसी इंसान के साथ या किसी चीज़ के साथ। अब हम चलते हैं अपने एग्जाम्पल की तरफ। अगर मुझे बोलना सर क्या आप साथ में आएंगे, तो आप बोलेंगे will you come along, will you come along, क्या आप साथ में आएंगे। अगर आपको बोलना सर क्या आप मेरे साथ आएंगे, तो आपको बोलना होगा will you come along with me, मतलब क्या आप मेरे साथ साथ आएंगे। तो आप इस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। अलोंग का मतलब ही होता है साथ में, तो आप साथ में जा सकते हैं। अलॉन्ग विथ हिम, मैं कहता मैं उसके साथ गया, तो आई बोलेंगे I went there along with him, मतलब मैं उसके साथ गया, मतलब उसके साथ में गया। इस प्रकार से आप यूज़ कर सकते हैं अलोंग का। एक और हमारा जो अगला preposition है वो है अराउंड। अराउंड का मतलब होता है चारों ओर, चारों तरफ, जो सब तरीके से, एक तरीके से हर तरफ से घिरा हुआ होता है, तो वहाँ पे हम, वहाँ पे हम अराउंड का यूज़ करते हैं। जैसा, जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर लोग मेरे चारों तरफ थे लेकिन फिर भी मैं तन्हा तन्हा था, तो आप बोलेंगे, बोल सकते हैं people were around me yet I was lonely, मतलब ये हुआ कि लोग मेरे चारों तरफ थे फिर भी मैं तन्हा तन्हा था, अकेला था, क्या करूँ, ज़िंदगी में गम है, एक हाथ में कलम दूजे में कलम है, अंदर से खाली, ज़बान पे ज़बान, फिर भी खड़ा हुआ मैं लगा के अपनी जान। इस प्रकार से आप तन्हा तन्हा रहते हैं। तो गाइस ये सब चीज़ें हैं, आप लोग बोलते रहिए, सीखते रहिए। ओवरऑल अगर हमारा एग्जाम्पल है वो ये, जैसा मैंने कहा कि जो पृथ्वी, जो ज़मीन है, ये सूर्य के चारों तरफ घूम रही है, चक्कर लगा रही है, तो आप बोलेंगे the earth is revolving around the sun. इसका मतलब ये हुआ पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, चारों तरफ घूम रही है, तो आप वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं the earth is revolving around the sun. Overall जो हमारा एक और preposition गाइस वो यही ओवर। ओवर आपने सुना होगा, ओवर का मतलब है ऊपर, मतलब बिना छुए हुए, चीज़ ऊपर की तरफ है और वो बिना छुए है, तो हम वहाँ पे ओवर का यूज़ करते हैं। अब मैं आपको एग्जाम्पल बताऊंगा तो बहुत अच्छे तरीके से आपको क्लियर हो जाएगा कहना क्या चाह रहा हूँ मैं। सुनिए, एग्जाम्पल ये है, मैंने कहा sir I jumped over the rope, मतलब मैं रस्सी के ऊपर से कूदा, मतलब कि मैं रस्सी के ऊपर से कूदा, मतलब रस्सी को टच नहीं किया, रस्सी के ऊपर से कूदा, तो वहाँ पे आप ओवर का यूज़ कर सकते हैं, I jumped over the rope. दूसरा एग्जाम्पल वो ये है there is a roof over our head, मतलब ये हुआ कि छत जो है हमारे सर के ऊपर है या हमारे सर के ऊपर छत है, तो भी आप वहाँ पे ओवर का यूज़ करते हैं। एक और जो हमारा तीसरा एग्जाम्पल है वो ये है there is a bridge over the river, there is a bridge over the river, मतलब नदी के ऊपर पुल है, तो जो हमारा ब्रिज है वो पानी से टच नहीं है बल्कि पानी से ऊपर है, तो वहाँ पे भी हम ओवर का यूज़ करते हैं। Overall guys I hope you are getting well, आसानी से बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा। अब चलते हैं हम अपने अगले preposition की तरफ।
अगला जो हमारा एक और preposition है वो है विद इन। विद इन का मतलब होता है समय अवधि के अंदर, मतलब ये हुआ within a time of period. इसका मतलब ये हुआ समय अवधि के पहले जो टाइम दिया गया है उसके अंदर अंदर। जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर कि पाँच मिनट के अंदर अंदर मैं आ जाऊंगा, तो आप बोलेंगे I will come just within five minutes, I will come just within five minute, मतलब मैं पाँच मिनट के अंदर अंदर आ जाऊंगा, पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं होगा, पाँच मिनट भी नहीं होगा, उसके चार मिनट, दो मिनट, तीन मिनट इतने में आ जाऊंगा। इसका मतलब ये होगा आपने जो टाइम ऑफ पीरियड दिया हुआ है उसके आपको अंदर ही अंदर काम करना होता है, तो हम वहाँ पे विद इन का यूज़ करते हैं। एक और एग्जाम्पल जो हमारा, he has come back within just two days, he has come back within just two days, इसका मतलब ये हुआ कि वो सिर्फ दो ही दिन में आ गया, मतलब दो दिन भी पूरी तरीके से नहीं रुका, दो दिन को अभी कंप्लीट होने में टाइम था, उसके पहले पहले एक दिन एक रात रुका, दूसरे दिन का दूसरा दिन रुका और रात रात को चला आया, मतलब दो दिन भी कंप्लीट नहीं हुआ, उसके अंदर ही अंदर चले आते हैं, तो वहाँ पे हम विद इन का यूज़ करते हैं। Are you getting और नॉट? प्रॉपर तरीके से समझ में आ रहा है या नहीं? अगर आ रहा है तो कमेंट लिखते जाइए, बनाते रहिए सेंटेंस, कॉपी में राइट डाउन करते रहिए, गाना गाते रहिए, सुनते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। ओवरऑल अब चलते हैं हम अपने अगले preposition की तरफ, और हमारा एक होता है हमारा then. जब हमें किसी को किसी चीज़ से कंपेयर करना होता है, मतलब तुलना करना होता है, तो वह हम वहाँ पे then का यूज़ करते हैं। जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर मैं आपसे अच्छा हूँ, तो आप बोलेंगे I am better than you. मैंने कहा sir black pen red pen से अच्छा है, तो black pen is better than red pen, मतलब ब्लैक पेन जो है रेड पेन से बेहतर है, उससे अच्छा है। तो यहाँ पे हमें कंपेयर जब करना होता है तो हम वहाँ पे then का यूज़ करते हैं। मैंने कहा सर कि मैं छोटू से लंबा हूँ, तीसरा एग्जाम्पल जो है हमारा वो यही है। मैंने कहा सर मैं छोटू से लंबा हूँ, तो आप बोलेंगे I am taller than Chhotu, I am taller than Chhotu, मैं छोटू से लंबा हूँ। छोटू बहुत ज़्यादा पुचुक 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 करता है, लेकिन मैं उससे लंबा हूँ। आप वहाँ पे then का यूज़ कर सकते हैं। अब अगला हमारा जो preposition है वो है टूवर्ड्स। टूवर्ड्स का मतलब क्या होता है? टूवर्ड्स का मतलब होता है की ओर, की तरफ। जैसा मैंने कहा सर कि मैं स्कूल की तरफ जा रहा हूँ, मैं स्कूल की ओर जा रहा हूँ, इसका मतलब क्या हुआ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। एक होता है जैसा फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर मैं स्कूल की ओर जा रहा हूँ, स्कूल की तरफ जा रहा हूँ। अब ज़रूरी नहीं है कि मैं स्कूल ही जाऊँ, हो सकता है कि स्कूल के आगे मेरे दोस्त का घर हो, हो सकता है कि स्कूल के आगे मेरे किसी रिश्तेदार का घर हो, तो मैं वहाँ जा रहा हूँ, तो उसकी ओर जा रहा हूँ। जब हमको ये बताना होता है तो हम वहाँ पे टूवर्ड्स लगाते हैं। लेकिन सिर्फ स्कूल ही तक अगर मुझे जाना था तो आप वहाँ पे टू स्कूल लगाते हैं, लेकिन जब उससे आपको आगे जाना है, सिर्फ उसकी तरफ जा रहे हैं, तो हमको वहाँ पे लगाना होता है टूवर्ड्स। अब चलिए हम देखते हैं इसके एग्जाम्पल्स। मैंने कहा सर कि मैं स्कूल की तरफ जा रहा हूँ, मतलब स्कूल की ओर जा रहा हूँ, तो आप बोलेंगे I am going towards school, मतलब मैं स्कूल की ओर जा रहा हूँ। अब ज़रूरी नहीं है मैं स्कूल ही जाऊँ, स्कूल से आगे जा सकता हूँ, स्कूल से और आगे जा सकता हूँ, उसकी ओर जा रहा हूँ, उसकी तरफ जा रहा हूँ, तो हम वहाँ पर लगाते हैं टूवर्ड्स। Are you getting? समझ में आ रहा है? चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। मैंने कहा सर अगला जो हमारा एग्जाम्पल है वो ये है, मैंने कहा सर कि वो आपकी तरफ आ रहा था, तो आप बोलेंगे he was coming towards you, मतलब वो आपकी तरफ आ रहा था, आपकी ओर आ रहा था। ज़रूरी नहीं वो आपसे ही मिले, हो सकता है आपकी तरफ आते आते आगे बढ़ जाए, जब हमको इस प्रकार का यूज़ करना होता है तो हम वहाँ पे लगाते हैं टूवर्ड्स। जैसा मैंने कहा था कि मैं मार्केट की ओर जा रहा हूँ तो आप बोलेंगे I am going towards market. अब ज़रूरी नहीं कि मार्केट में रुकूँ, हो सकता है मार्केट आगे कुछ और काम हो मेरा तो मैं वहाँ चला जाऊँ, तो हम वहाँ तो हम वहाँ पे इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, वहाँ के लिए हम टूवर्ड्स का यूज़ करेंगे। ओवरऑल आपको बहुत आसानी से समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो लिखिए, कमेंट्स करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल, अपने दोस्तों को सिखाइए और अपने दोस्तों से सब्सक्राइब करवाइए। क्या आप लोग देख रहे हैं खामा खा, सब्सक्राइब करवाइए फटाफट। Preposition है वो ये है और ये लास्ट Preposition होगा। अगला जो हमारा Preposition है वो है डाउन। डाउन का मतलब होता है नीचे की ओर, नीचे का मतलब होता है जब हम नीचे की आ, किसी दिशा को दर्शाते हैं तो हम वहाँ पे लगाते हैं डाउन। क्या लगाते हैं? डाउन, नीचे की दिशाओं को दर्शाने के लिए। जैसे एग्जाम्पल मैंने कहा था कीमतें जो हैं, जो किसी भी चीज़ की कीमत ले लीजिए, कीमतें जो हैं वो नीचे आ रही हैं, डाउन की तरफ आ रही हैं, तो अब प्राइसेस आर गोइंग डाउन, इसका मतलब ये हुआ कि प्राइस नीचे आ रहे हैं, डाउन हो रहा है। प्राइसेस आर गेटिंग डाउन मतलब ये हुआ कि वो डाउन हो रहे हैं, डाउन की तरफ आ रहे हैं, तो भी हम वहाँ पे डाउन का यूज़ करते हैं। ओवरऑल अगला एक और एग्जाम्पल है हमारा, वो ये है कैसा कि जो वाटर लेवल है, जैसा फॉर एग्जाम्पल एक कुआँ है, उसमें वाटर लेवल, एक तालाब है, नदी है, उसका वाटर लेवल कुछ और था, लेकिन कुछ दिनों के बाद जैसी जैसी गर्मी आते चले गए तो जो उसका लेवल है वो डाउन होता चला गया, नीचे होता चला गया। तो आप बोल सकते हैं water level is going down day by day, मतलब जो वाटर लेवल है डे बाय डे, दिन ब दिन वाटर लेवल जो है नीचे के स्तर की तरफ जा रहा है, मतलब नीचे जा रहा है, मतलब कम हो रहा है, या फिर गोइंग डाउन भी बोल सकते हैं या फिर गेटिंग डाउन भी आप इस तरीके से बोल सकते हैं। Water level is getting down day by day, मतलब वो डे बाय डे जो है एकदम नीचे की तरफ जा रहा है। इसी प्रकार से गाइज आप लोग सीखते रहिए, बोलते रहिए। I think it's enough for today, आज के लिए इतना काफ़ी है। चलिए, ये हमारे कुछ prepositions थे जिन्हें मुझे आप लोग को बताना था और बहुत thank you so much for watching this video till the end. Last तक वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। और इसी तरीके से आप लोग का most welcome in upcoming classes, in upcoming videos. आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया और एकदम दिल की गहराइयों से आप लोग का इस्तकबाल, नंदन, अभिनंदन। अपने अगले वीडियो में आप लोग को मैं इसी प्रकार से बोलता रहूँ, मैं इसी प्रकार से आप लोग को बताता रहूँगा और पढ़ाता रहूँगा।